हेलो फ्रेंड्स, डॉक्टर हॉस्टल में आपका स्वागत है। मैं रवि कुमार। आज हम लोग बात करने वाले हैं testis के बारे में। हम लोग एक पार्ट पढ़ लिए हैं एनिमल Reproduction का, पढ़ लिए ना पार्ट वन। आज पार्ट सेकंड के बारे में बात करेंगे। और हेडिंग है क्या कि testis के अंदर यानी वृषण के, वृषण के अंदर sperm यानी शुक्राणु का निर्माण कैसे होता है। हम लोग इतना जानते हैं कि हमारा जो testis है, अरे testis मतलब वो वृषण, अब कैसे बताएं, जैसे कि अंडा समझते हैं ना, कभी-कभी मैच खेलते हैं अचानक से चोट लगता है तो पकड़ के बैठ जाते हैं, ये लगता है कि अंडा फूट गया, उसी अंडा के बारे में बात कर रहे हैं। अब क्या होता है ना कि देखिए, सबको पता है कि sperm यानी शुक्राणु का निर्माण testis के अंदर होता है, लेकिन कैसे होता है इसका कुछ पता नहीं है, किस कोशिका के द्वारा, द्वारा होता है इसका पता नहीं है। इसी के बारे में आज बात करेंगे, ठीक है। वीडियो को एंड तक जरूर देखें, ठीक है, तभी बात समझ में आएगा। देखिए हेडिंग डालते हैं histology of, histology of testis, histology of testis heading है Histology of testis, जिसे हम लोग आम बात, आम भाषा में कहेंगे क्या कि testis के मतलब पूरे खोल को खोल कर देखेंगे कि testis के अंदर क्या क्या है, कैसे कैसे बात होता है। देखिए ज़्यादा थ्योरी नहीं देंगे, सिर्फ फिगर पे दो तीन फिगर बनाएंगे, उसी पे हम लोग समझेंगे कैसे होता है, कहाँ से क्या नहीं होता है, कहाँ से कौन निकलता है, ठीक है। ज़्यादा गप नहीं करते हैं। देखिए testis के बाहर तीन परत होता है, ठीक है। Testis के बाहर तीन परत होता है। ये पहला परत, ये रहा दूसरा परत, ठीक है, उसके अंदर ये रहा तीसरा परत। ये जो है मैंने testis बना दिया, ठीक है ना, ये है testis. लेकिन इस testis के बाहर कुछ इस तरह से लेयर होता है जो सबसे लास्ट लेयर होता है, ठीक है। ये वृषण है हमारा, इसके ऊपर से कुछ इस तरह से ब्लड वेसल्स निकली होती है। ब्लड वेसल्स का हिंदी होता है रक्त वाहिनियाँ, ठीक है, जो सबसे अंदर होगा उससे सतर रक्त निकलेगी। बाहर मुश्किल है, जैसे कि हम लोग का ये स्किन है, कभी-कभी दीवार में रगड़ देते हैं, रगड़ने के बाद थोड़ा सा फूल जाता है, ब्लड नहीं निकलता है। तो इसमें ब्लड नहीं है, ये तो ऊपरी ऊपरी जो कोशिका होती है मरी हुई होती है। तो उसी तरह ही जो ऊपरी है, चांस है कि इसमें नहीं है, लेकिन जो अंदर है उसके अंदर तो ब्लड है ना, ठीक है। तो इसका जो तीन परत हमने दिखा रखा है, तीन लेयर के बारे में बात कर रहे हैं। तो first layer is called tunica vaginalis, tunica वेजिनालिस, सॉरी वेजिनालिस, ठीक है। ट्यूनिका वेजिनालिस जो है ना पेरिटोनियम का बना होता है, पेरिटोनियम का बना होता है। Tunica vaginalis it is made of peritoneum, ठीक है ना। कहने का मतलब कि testis का outer most layer is called tunica vaginalis and tunica vaginalis it is made of peritoneum. Sorry, कहने का मतलब कि ट्यूनिका वेजिनालिस जो है पेरिटोनियम का बना होता है, ठीक है। और second layer is called tunica albuginea, second layer is called tunica albuginea, tunica albuginea. हमने बोला कि testis का जो दूसरा लेयर है, दूसरा परत है, उसको हम लोग कहते हैं ट्यूनिका एल्बुजीनिया। ये जो है कनेक्टिव टिश्यू का बना होता है, ठीक है। लेकिन सबसे अंदर वाले लेयर के बारे में बात करते हैं तो सबसे अंदर वाले लेयर के बाद हम लोग इधर लिख दें, इसका जो नाम है उसको कहते हैं ट्यूनिका वैस्कुलोसा, ट्यूनिका वैस्कुलोसा। वैस्कुलोसा क्यों बोला? वैस्कुलोसा इसको इसलिए बोला कि इसके ऊपर क्या चिपका हुआ है, ब्लड वेसल चिपका हुआ है, ब्लड वेसल चिपके हुआ है, ब्लड वेसल चिपका हुआ है। इसका मतलब ब्लड वेसल्स क्या है कि ट्यूनिका वैस्कुलोसा के ऊपर एक ब्लड यानी रक्त वाहिनी है। क्या है? रक्त वाहिनी है। एक बात, ये तो परत है, लेकिन इसका जो सेकंड परत है, testis का जो दूसरा लेयर है, ये जो दूसरा लेयर दिखाई दे रहा है, सॉरी इसमें मैंने छेद बना दिया, छेद नहीं होता है, ठीक है। इसका जो सेकंड लेयर है ना, जिसका नाम है ट्यूनिका एल्बुजिनिया, ये क्या करता है ना, कम्स फ्रॉम इनसाइड, ये क्या है ना कि अंदर आ जाता है, इधर अंदर आ गया testis के अंदर। testis के अंदर आने के बाद बहुत सारे कंपार्टमेंट में विभाजित हो जाता है। ये रहा एक कंपार्टमेंट में विभाजित हो गया, क्या नाम दिया इसका हमने, कंपार्टमेंट। बहुत सारे कंपार्टमेंट में विभाजित हो जाता है। कौन? ट्यूनिका एल्बुजिनिया testis के अंदर जाकर बहुत सारे कंपार्टमेंट में विभाजित हो जाता है और इस कंपार्टमेंट का नाम दिया जाता है, सॉरी संख्या बता देते हैं कि इस testis के अंदर यानी प्रत्येक testis के अंदर ढाई सौ से चार सौ कंपार्टमेंट होता है, कंपार्टमेंट होता है। एक testis के अंदर ढाई सौ से चार सौ कंपार्टमेंट होता है और एक कंपार्टमेंट के अंदर तीन से चार सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स होता है। यहाँ पे लिख दें, यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि एक कंपार्टमेंट, कंपार्टमेंट के अंदर तीन से चार, तीन से, तीन से चार सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स होता है, सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स होता है। क्या बोले कि ये जो है ट्यूनिका एल्बुजिनिया, ट्यूनिका एल्बुजिनिया अंदर गया, अंदर जाने के बाद क्या हो गया, विभाजित हो गया। ट्यूनिका एल्बुजिनिया कहाँ गया, अंदर गया, और अंदर होने के बाद विभाजित हो गया कंपार्टमेंट में, एक में नहीं, एक कंपार्टमेंट में नहीं, अढ़ाई सौ से चार सौ कंपार्टमेंट में विभाजित हो गया। देखिए अढ़ाई सौ से चार सौ कंपार्टमेंट में विभाजित हो गया, और एक कंपार्टमेंट के अंदर, एक कंपार्टमेंट के अंदर तीन से चार सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स होता है। तो अढ़ाई सौ से चार सौ कंपार्टमेंट है, एक कंपार्टमेंट में तीन से चार सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स होता है। तो यहाँ पर अढ़ाई सौ से चार सौ है एक testis में। तो हम लोग के पास कितने testis होता है, अरे दो गो, यह पूछने वाला बात है, ठीक है ना। देखिए अब आगे बात करते हैं सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स का एक फिगर बनाएंगे कि सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स को दो भागों में बांटा गया है। कितने भागों में, दो भागों में, ठीक है। तो पहले हम लोग इसका फिगर बनाते हैं, पहले आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो बात करते हैं सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स की, एक और फिगर बनाते हैं, ध्यान से देखिएगा। यहाँ तक ठीक है। ठीक है, देखिए यहाँ पे एक सेल होता है, एक यहाँ पे सेल होता है। पहले यहाँ पे हम बना दे कुछ इस तरह से। तो ये क्या है, testis के Histology है। कहने का मतलब है कि हम लोग अब testis को खोल खोल के अंदर देख रहे हैं, ठीक है, कि आखिर हम लोग क्या जानने वाले हैं। हम लोग ये जानने वाले हैं कि कुछ वृषण के अंदर sperm का यानी शुक्राणु का निर्माण कैसे होता है, इसी के बारे में हम लोग जानने वाले हैं। देखिए तो इधर से मान लीजिए कि हमने एक अस-, एक testis को काट करके देखे हैं, ठीक है ना। ऐसे ही खोल देंगे तो पढ़ तो नहीं पाएंगे। जैसे हम लोग ब्रेन को पढ़ने के लिए कैसे गोल रख देंगे तो पढ़ पाएंगे, जब तक उसको बीचों बीच से काटेंगे नहीं, ऐसे काट के रखेंगे नहीं तो, तो पढ़ पाएंगे नहीं पढ़ पाएंगे। उसी को तरह तो हम बोले हैं अभी कि एक testis के अंदर अढ़ाई सौ से तीन चार सौ कंपार्टमेंट होता है, अढ़ाई सौ से चार सौ कंपार्टमेंट होता है और एक कंपार्टमेंट के अंदर तीन से चार सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स होता है। और बोले हैं कि सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स को दो भागों में बांटा गया है, ठीक है। देखिए सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स के दो भाग बांटा गया है। First part is called coiled part, coiled part. देखिए क्वाइलेट पार्ट को दूसरा नाम भी दिया जाता है जिसका नाम दिया जाता है स्ट्रेट पार्ट। स्ट्रेट पार्ट क्या दिया जाता है? स्ट्रेट पार्ट। बोले थे कि सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स के दो भाग होते हैं, हमने पहला भाग बता दिया क्वाइलेट पार्ट। दूसरा क्या होता है कि देखिए मान लीजिए कि इसमें एक फूल लगा है, ये डंटी है, ठीक है, तो फूल वाला भाग को क्वाइलेट बोल दिया और डंटी वाला भाग को क्या बोला, तो इधर जगह नहीं, यहाँ पे दिखा दी, दोनों जगह तक बात तो एक ही है, तो इसको बोल दिया ट्यूबली रेक्टाई, ट्यूबली रेक्टाई, ठीक है ना। यानी डंटल वाला जो भाग है उसको हमने क्या बोला, ट्यूबली रेक्टाई। ये क्या बनाएगा, डक्ट बनाएगा, नली बनाएगा एक। यहाँ पे जो सेल हमने दिखा रखा है इसको कहते हैं leading cell, leading cell, leading cell. Leading cell से प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन, यानी हम लोग सबसे ज़्यादा इसका जो अंदर निकलता है testosterone, ठीक है ना। लीडिंग हार्मोन से, लीडिंग सेल से testosterone निकलता है और ये जो है शुक्राणु को बनाने में मदद करता है, ठीक है। यहाँ पे एक और सेल होता है जिसको कहते हैं interstitial cell, interstitial cell, interstitial cells, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये जो यहाँ से डक्ट आ रहा है, यहाँ से एक ट्यूबली रेक्टाई है, ये ट्यूबली रेक्टाई आ रहा है, ये ट्यूबली रेक्टाई आ रहा है, ये ट्यूबली रेक्टाई आ रहा है। आने के बाद यहाँ से एक बड़ा सा डक्ट का निर्माण कर रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ से ये जो पूरा दिखाई दे रहा है ना, इसको कहते हैं रेटे testis, रेटे testis. क्या बोला? रेटे testis, नाम ही है इसका रेटे testis. और एक नली है और यहाँ से एक जो नली निकल के ऐसे आ रहा है इसको कहते हैं वासा इफ्रेंसिया, वासा इफ्रेंसिया। क्या बोला? ये जो नीचे हमने लिखा इसको रेटे testis बोला, नली है, ठीक है ना, सबसे बड़ी नली जहाँ पे शुक्राणु अगर क्या हो जाते हैं, इकट्ठा हो जाते हैं। लेकिन इससे भी आगे एक और महानली है जो क्या है, जो यहाँ से शुरू होकर, यहाँ से शुरू होकर यहाँ तक आता है। इस पूरे नली को कहते हैं epidydmis, epidydmis. देखिए epidydmis, epidydmis को आगे तीन भागों में बांटा गया है, जरूरत पड़ेगा तो बता-, बताएंगे, नहीं तो कोई बात ही नहीं, ठीक है। ये क्या है, epidydmis, और इस यह जो है इसको बोला वास डेफरेंस, वास डेफरेंस। क्या बोला? वास डेफरेंस। हम बोले हैं कि एक testis के अंदर 250 से 400 कंपार्टमेंट होता है, एक कंपार्टमेंट के अंदर 3 से 4 सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स होता है, और सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स को दो भागों में बांटा गया है, क्वाइलेट पार्ट यानी स्ट्रेट पार्ट, या उसको कहते हैं दूसरा भाग ट्यूबली रेक्टाई। अब दूसरी बात ये कि हमने इसके बारे में बात कर लिया कि हमने बताया कि सेमनीफेरस के अंदर ही sperm का निर्माण होगा, और हम लोग को यही जानना है कि जो शुक्राणु का निर्माण होगा वो कौन सा कोशिका से होगा। सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स को तो जान गए, सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स का जो फर्स्ट पार्ट है जिसको हम लोग कहते हैं क्वाइलेट पार्ट, अभी इसके बारे में और ज़्यादा अंदर एक छोटा सा और फिगर बनाएंगे और उसे हम लोग पता करेंगे। पहले इधर देखते हैं, ठीक है, अब इसको मिटाएंगे फिर दूसरा फिगर बनाएंगे, लेकिन फिलहाल आगे के प्रोसेस समझते हैं। यहाँ से जो मान लीजिए क्वालिट पार्ट के इसके अंदर का हम लोग फिगर बनाएंगे, ये जो फूल हमने बनाया है ना, फूल के अंदर का फिगर बनाएंगे अब, ठीक है। तो ये जो है आगे यहाँ से मान लीजिए कि sperm आया, यहाँ पे इकट्ठा हुआ, ये महानली है, इन लोगों के लिए महानली है। यहाँ आने के बाद इस नली से होते हुए, इस नली से होते हुए ये epididymis में आता है, और epididymis का कार्य होता है शुक्राणुओं को इकट्ठा करके रखना, तब तक रखना जब तक उसको मनुष्य बाहर निकाल ना दे। मनुष्य है क्यों, जो भी जीव जंतु है, मेल है, उसके पास sperm है। इसका मतलब है कि उसको बाहर तो जब तक नहीं निकालेगा वो कहाँ पे इकट्ठा रहता है, epididymis के पास इकट्ठा रहता है। मैं इसका भाग बता दूं, epididymis के तीन भाग होता है, पहला कैपुट epididymis, दूसरा कॉर्पोरा epididymis और तीसरा कॉडल epididymis, ठीक है। तो लिखेंगे नहीं क्योंकि ज़्यादा ज़रूरत तो पड़ेगा पड़ता नहीं है इधर टेंथ क्लास में, तो इतना भी नहीं दिया रहता है, लेकिन फिर भी मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो आगे यहाँ से ये वास डिफरेंस से होते हुए sperm यहाँ पे आके epididymis में इकट्ठा है, लेकिन वास डिफरेंस से होते हुए कहाँ निकल गया, वास डिफरेंस से होते हुए penis में पहुंच गया, और penis से होते हुए कहाँ, penis का तो कार्य ही है कि इस sperm को, इस शुक्राणु को महिला के भेजना तक पहुँचाना, ठीक है। एक छोटा सा फिगर, ठीक है, ये सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स का फिगर है। सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स का इसके अंदर का कैसा होता है कोशिका, ठीक है। यहाँ पे इस तरह से कुछ सेल होता है, ठीक है, और यहाँ पे कुछ इस तरह से sperm का निर्माण होता है, ठीक है। देखिए ये जो सेल दिखा रहा है, ये फिगर जो है सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स का है, सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स का है, सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स का है। फिगर किसका है? सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स का है। सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स का हम लोग अंदर की बात करते हैं, ये जो है इसको हम लोग कहते हैं सर्टोली, सर्टोली सेल्स या नर्स सेल, सर्टोली सेल्स या नर्स सेल्स। ये मैमल्स में होता है। मैमल्स क्या होता है? जो स्तनधारी होते हैं वो मैमल्स होते हैं, जो स्तनधारी होते हैं वो मैमल्स होते हैं। ये जो सेल हमने दिखा रखा है ना, ये वाला, इसको कहते हैं cuboidal cell, cuboidal cells, cuboidal cells है। लेकिन अंदर ये जो बन रहा है ना, जो छोटे छोटे कीड़े मकोड़ों की तरह दिख रहा है, इसका निर्माण यही sperm है भाई, यही तो है sperm जिसका हम लोग इंतजार कर रहे थे। sperm यानी हिंदी में हम लोग कहते हैं इसको शुक्राणु। तो शुक्राणु का निर्माण कहाँ पे हो रहा है? सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स के रहा, सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स के फिगर, सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स के अंदर हो रहा है। और किस कोशिका से हो रहा है? सर्टोली सेल्स यानी सर्टोली कोशिका से इसका निर्माण हो रहा है। यानी हम लोग नाम किसका देते हैं? सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स का देते हैं। क्यों? क्योंकि सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स के अंदर सर्टोली सेल्स है और इस सर्टोली सेल्स से sperm का यानी शुक्राणु का निर्माण हुआ। देखिए अगर यही सर्टोली सेल्स रैबिट में होता है, मैमल्स को छोड़कर, मैमल्स क्या है? बुल्लू हवेल मैमल्स है, मंकी मैमल्स है, ठीक है, चमगादड़ की बात करते हैं, पक्षी मैमल्स है, मनुष्य मैमल्स है, ठीक है ना। लेकिन अगर यही बात अगर रैबिट में करें हम लोग, रैबिट जिसे हम लोग खरगोश के नाम से जानते हैं, तो इस, इसी सेल को सेम टू सेम इसी सेल को नाम दे दिया जाता है सस्टेंटा, सस्टेंटाकुलर सेल्स। क्या नाम दिया जाता है? सस्टेंटाकुलर सेल्स। ये रैबिट में दिया जाता है। अगर आप याद रह रहा तो भी ठीक है, नहीं याद रहा तो भी ठीक है, क्योंकि ये आगे के लिए है, ठीक है ना, जो नीट उट में पढ़ाई करता है ना उसके लिए होता है, ठीक। तो इतना बात समझ में आया? तो कहाँ पे sperm का निर्माण कहाँ पे हो रहा है? सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स के अंदर हो रहा है। किस कोशिका से हो रहा है? सर्टोली सेल से हो रहा है। अगर किसी ने पूछ लिया कि टेस्टिस के अंदर, वृषण के अंदर sperm का, शुक्राणु का निर्माण किसके द्वारा होता है या कैसे होता है, तो किस कोशिका का नाम लेंगे? सर्टोली कोशिका के द्वारा, और सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स के अंदर शुक्राणु का निर्माण होता है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर कीजिए। ठीक।